नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। तीन मार्च 2024 रविवार का दिन है। फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि, नक्षत्र है अनुराधा। हर्षण नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह नौ से दोपहर बारह छप्पन तक। राहु काल का समय शाम चार बजे से पाँच तीस तक। राहु काल के समय में कोई भी नया और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि, आज का दिन आपके लिए वैसे ठीक है, लेकिन अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान बनाए रखें तो उत्तम रहेगा। और आज के दिन खासकर शरीर और आत्मा दोनों को तरोताज़ा करने वाली गतिविधियों में शामिल सम्मिलित हों और दिल के मामलों में रिश्तों को कोमलता और समझदारी से निभाएं। अपने प्रियजनों के साथ संबंधों को बेहतर करें और भरोसा रखें, जब आप अपने कार्यों को अपने मूल्यों और आकांक्षाओं के साथ जोड़ेंगे तो समृद्धि की ओर आपको ले जाएगा। दूसरी तरफ आज सेहत के मामलों में लापरवाही मत कीजिएगा और पारिवारिक जीवन में जो भी समस्याएं थी वो समाप्त होगी। सरकारी योजनाओं में आपको लाभ मिलेगा और मकान दुकान खरीदने के योग हैं। पार्टी पिकनिक का आनंद लेंगे अपनों के साथ। ससुराल पक्ष से आज आपको सम्मान भी प्राप्त होता हुआ दिखेगा। वैसे तो आज करियर में विवादों से बचिए, वाहन सावधानी से चलाइए और आज व्यापारी भाइयों को व्यापार की गति देने के लिए कोई प्लान बनाकर चलें तो उत्तम है। आप अपनी कई गलत फहमियों को दूर कर सकेंगे और मेहनत अनुभव के द्वारा कुछ नए स्थिति को पाएंगे। वैसे तो अनावश्यक थोड़ी दौड़ भाग है, इस वक्त कोई भी कार्य जरूरत में ज़्यादा लापरवाही करना सही नहीं रहेगा, चाहे कोई भी कार्य हो। ऊर्जा आत्मविश्वास का थोड़ा कमी महसूस होगा। दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से करें और एक पॉजिटिव सोच के साथ अपने मन को तनाव मुक्त रखने के लिए पॉजिटिव सोच बहुत आवश्यक है। आज वाहन बहुत सावधानी से चलाइएगा अगर आप खुद से चलाते हैं और आज खासकर घूमने फिरने जा रहे हैं थोड़ा सावधान रहिएगा, चोट चपेट ना लग जाए और हनुमान चालीसा पढ़कर दिन की शुरुआत करें तो उत्तम है। लेकिन दूसरी तरफ पर्सनैलिटी को और बेहतर करने के लिए थोड़ा ध्यान दें। जो लोग जॉब करते हैं, आपका आकर्षक व्यक्तित्व आपको लाभ देगा। व्यापारी भाइयों को बहुत समय से अपने बही खाते को अपडेट नहीं किया है तो आज कर सकते हैं, जिससे गड़बड़ी ना हो। जो युवा वर्ग है, मित्र मंडली में अगर मनमुटाव है तो मनमुटाव को अपने मित्रों के साथ मिलकर कम करें और आज छोटे भाई बहनों को चोट चपेट ना लगे उस उनको भी थोड़ा सा संभालना होगा, उन पर भी ध्यान देना चाहिए। आर्थिक स्थिति ठीक है, लेकिन पैसे बचाने में थोड़ी कठिनाई होगी, खर्च होंगे। प्यार आपको एक जगह खड़े होकर एक नई दुनिया में ले जा सकता है और आज के दिन आपकी उच्चतम क्षमता तक आपको पहुंचने के लिए कोई ठोस कदम उठाना होगा। दूसरी तरफ देखिए, आज आप दूसरों से बहुत ज़्यादा अपेक्षाएं और उम्मीद रखते हैं तो इस तरह की सोच से उबरे, नहीं तो संघर्ष होगा। स्वयं को बोझिल भी महसूस कर सकते हैं। आज व्यावसायिक मामलों में फैसला लेता वक्त स्पष्ट सोच जरूरी है और शिखर पर पहुंचने के लिए हर संभव प्रयास करें, जरूर आपको सफलता मिलेगी। शुभ रंग रहेगा लाल, भाग्य साथ निभाएगा आज के दिन करीब पैंसठ प्रतिशत, भाग्यांक दो है। इस समय आ, कम बातें करें, जितना ज़्यादा बोलेंगे उतनी तकलीफ हो सकती है, खासकर स्वास्थ्य के मामलों में। और अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है। मानसिक शांति मिलेगी, धार्मिक कार्यों में थोड़ा सा समय दीजिए, दोस्तों के साथ शाम बहुत अच्छा गुजरेगा और बहुत खूबसूरत याद भरी यादगार शाम गुजारेंगे। लव लाइफ भी बढ़िया है, पर्याप्त वक्त होगा, एक दूसरे के साथ मस्ती के मूड में रहेंगे। विद्यार्थियों के लिए बढ़िया है, कुछ रोमांचक होने जा रहा है, फील करें। धन्यवाद।